अगर तुम कोई ऐसा रास्ता तलाश नहीं करते जिससे सोते हुए भी कमाई जारी रहे, तो फिर तुम्हें अपनी मौत तक मेहनत करते रहना पड़ेगी। ज़िंदगी में काफ़ी ठोकरें मिलती हैं, लेकिन ज़िंदगी में अपने पैरों पर उठ खड़े होने का फ़ैसला हमारा अपना होता है। ज़िंदगी में कामयाब होने के लिए एक आसान ज़िंदगी की ख्वाहिश ना करें, ना ही आसान ज़िंदगी को चूज़ करें। मैं हमेशा से जानता था कि मैं अमीर होने वाला हूँ। इस बात पर मैंने कभी भी एक मिनट भी शक नहीं होने दिया। अगर पहले पहल आपको कामयाबी नहीं मिलती तो बार बार कोशिश करते रहें। ये मत सोचें कि आप नाकाम हो गए हैं। यकीन रखें कि कामयाबी दो कदम आगे है। किसी काम में ताख़ीर ना करें। आप जितना ज़्यादा इंतज़ार करेंगे, वो काम आपके लिए उतना ही मुश्किल होगा। लोग तुम्हारी राह में हमेशा पत्थर फेंकेंगे। अब ये तुम पर है कि तुम इन पत्थरों से क्या बनाते हो। कामयाब होने के तीन असूल हैं: खुद से वादा, मेहनत ज़्यादा और मज़बूत इरादा। उन लोगों के लिए कामयाब बनो जो तुम्हें नाकाम देखना चाहते हैं। कामयाबी के लिए आपको अकेले ही आगे बढ़ना पड़ता है। लोग आपके साथ तब आते हैं जब आप कामयाब हो जाते हैं। कीमत वो है जो आप अदा करते हैं और कदर वो है जो आप हासिल करते हैं। मसले खुद हल नहीं होते, करने पड़ते हैं और उसके दो तरीके हैं, या तो खुद में हिम्मत तलाश करो या ज़्यादा हिम्मत वाले को तलाश करो। अगर आप ज़हीन हैं तो मेहनत के बगैर भी बहुत पैसा बना सकते हैं। कभी भी सारे अंडे एक बास्केट में जमा ना करो। इसका मतलब है कि कभी भी अपनी सारी प्रॉपर्टी एक जगह पर इकट्ठे ना करें, जबकि इसको इन्वेस्ट करें जो आपके लिए मज़ीद आमदनी का ज़रिया बने। दुनिया में कोई भी परफेक्ट पैदा नहीं होता, हर कोई सीखता है और अपने आप को बेहतर करता है। उन पर ध्यान मत दीजिए जो आपकी पीठ पीछे बातें करते हैं, क्योंकि इसका सीधा सा मतलब है कि आप उनसे दो कदम आगे हैं। आपको एक जैसा नतीजा इसलिए मिल रहा है क्योंकि आप एक चीज़ बार बार किए जा रहे हो। gareeb logon k leye चार mashwaray jo ameer hona chahtay hain। नंबर एक, अपने काम से प्यार करें, अपने शौक़ को अपना कारोबार बनाएं, कोई आपको तरक्की से नहीं रोक सकेगा। चैलेंजेस को कबूल करना सीखें और मुश्किल हालात का सामना करें। जो अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकलता और अपने आप को मुश्किलों में नहीं डालता, वो कभी भी कामयाबी का फल नहीं खा पाता। उन लोगों के साथ वक्त गुजारें जो आपको हौसला दें, ना कि उनके साथ जो आपकी हिम्मत को पस्त करें और आपको आगे ना बढ़ने दें।